नमस्कार, स्वागत है आपका Yogita Online Classes में। मैं श्रवण कुमार सागर। आज के इस वीडियो में हम आपके लेकर के shreshta exam 2024-25 class 9th एवं class 11th के लिए gk के 50 महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव कौन सा है? ऑप्शन में दिया गया है नील हरित शैवाल, कवक, अमीबा, युगलिना। तो अगर आप इसका उत्तर जानते हैं तो आप भी कमेंट करके आंसर दे सकते हैं। इसका सही उत्तर हो जाएगा नील हरित शैवाल। दूसरा प्रश्न है, इनमें से रक्त दाब का मात्रक यंत्र कौन सा है? तो देखिए, रक्त दाब मात्रक का जो मापक यंत्र जो होता है इसमें से कौन सा है ये पूछा गया है। चार ऑप्शन आपके सामने है। इसका सही उत्तर होगा स्फिग्मोमैनोमीटर, ये तीसरा ऑप्शन सही है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न है, हेपेटाइटिस रोग से मनुष्य शरीर का सीधा प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? यकृत, फेफड़ा, हृदय, मस्तिष्क। तो जब हेपेटाइटिस होता है तो इससे क्या होता है, हमारा जो यकृत है ये प्रभावित होता है। निम्न में से भारत का राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता है? राज्यपाल, मुख्य निर्वाचन आयोग, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति। तो किसकी नियुक्ति नहीं करता ये पूछा गया, तो क्या हो जाएगा? उपराष्ट्रपति की। लोकसभा में राज्यों को किस आधार पर सीटें आवंटित होती है? तो देखिए यहाँ पर जनसंख्या के हिसाब से सीट निर्धारित होता है। आंतरिक सुरक्षा अकादमी कहाँ अवस्थित है? हो जाएगा माउंट आबू में। साम्यवाद का जनक किसे कहा जाता है? कार्ल मार्क्स को कहा जाता है। यहाँ मिलाने के लिए है और इसके आधार पर हमें उत्तर देना है। तो चलिए देखते हैं, इसको मिलाते हैं फिर इसका उत्तर देखते हैं। मांडा ये किससे संबंधित है? जम्मू कश्मीर से। उसके बाद हो गया दैमाबाद, ये महाराष्ट्र में है। और उसके बाद कालीबंगा राजस्थान में है, राखीगढ़ी हरियाणा में। तो तीसरा विकल्प इसका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, क्षणिकवाद का प्रतिपादन किसने किया? सही उत्तर है बुद्ध। मगध में नंद वंश का संस्थापक कौन था? महापद्म नंद। फिर से मिलाने के लिए और इसके आधार पर उत्तर देना है। तो चलिए मिलाते हैं। हम्पी ये किससे संबंधित होगा? कर्नाटक से। नाग अर्जुन अर्जुनी कोंडा तो ये संबंधित हो जाएगा आपको आंध्र प्रदेश से। और शिशुपालगढ़ ये ओडिशा संबंधित है। अरिकामेडु ये पुदुचेरी संबंधित है। तो ये तीसरा ऑप्शन सही है।
चलिए अगला प्रश्न है, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला साहित्यकार कौन है? सही उत्तर है आशापूर्ण देवी। फिर से मिलाने के लिए है और इसके आधार पर उत्तर देना है। गेटवे ऑफ इंडिया ये कहाँ पर है? मुंबई में। विक्टोरिया मेमोरियल ये हो जाएगा कोलकाता में। इंडिया गेट तो आप जानते हैं इंडिया गेट कहाँ है? दिल्ली में। और चार मीनार हैदराबाद में। तो ये दूसरा वाला ऑप्शन सही है। बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। तवा नदी कौन सी पहाड़ियों से निकलती है? तो ये निकलती है महादेव पहाड़ियों से। कानून की दृष्टि से किसके आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता? तो ये सभी सही आंसर है इसमें। मानवाधिकार शब्द से किसका भाव विकसित होता है? ये हो जाएगा सभी। अगला है, कौन से दो कारक पदार्थों को संसाधनों में परिवर्तित करते हैं? तो ये हो जाएगा पहला और दूसरा दोनों सही है, ये हो जाएगा ऑप्शन चार। भारत में भूतापीय ऊर्जा का संयंत्र हिमाचल क्षेत्र में कहाँ स्थित है? मणिकरण में। चूना पत्थर किस प्रकार के सेलों में पाया जाता है? अवसादी सेलों में। खनिजों की पहचान का रासायनिक गुण कौन सा है? विलेयता। निम्नलिखित में से किसने सत्याग्रह शब्द को गढ़ा? महात्मा गांधी ने। निम्नलिखित घटनाओं को उनके तिथि अनुसार सही क्रम में लगाइए। तो हो जाएगा, ये तीसरा वाला ऑप्शन सही है, पहले शुरू वाला होगा, फिर डी कानपुर मुकदमा, फिर उसके बाद काकोरी मुकदमा और उसके बाद मेरठ मुकदमा। तो ये तीसरा ऑप्शन सही है। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह वक्तव्य किससे संबंधित है? बाल गंगाधर तिलक से। फिर से अब दो कथन दिए गए, इसके आधार पर हमें उत्तर देना है। तो यहाँ पे देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था, ये गलत है, मुंबई में हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन दादा भाई नौरोजी, ये सही है, तो चौथा विकल्प इसका सही है। इनमें से किसने फेमिना मिस इंडिया 2022 खिताब जीता? सही उत्तर है सिनी शेट्टी। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? 11 जुलाई को। मलेशिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2022 में पुरुष का एकल खिताब किसने जीता है?
ऑप्शन चार इसका सही उत्तर है। सिलिकॉन का प्रयोग किस उद्योग में होता है? कंप्यूटर उद्योग में होता है। मध्य प्रदेश में घुमंत खेती को क्या कहा जाता है? बेवड़ कहा जाता है। वर्ली विद्रोह कब और कहाँ हुआ था? ये हुआ था 1940 में महाराष्ट्र में। मंगल पांडे को फांसी कब दी गई? 29 मार्च अठारह सत्तावन। फिर से मिलाने के लिए है और इसके आधार पर उत्तर देना है। तो प्रार्थना समाज ये हो जाएगा गोविंद महादेव गोविंद रानाडे। रामकृष्ण मिशन ये संबंधित है स्वामी, इसका हो जाएगा स्वामी विवेकानंद से, ठीक है। सत्य शोधक समाज ज्योतिबा फुले, आर्य समाज दयानंद सरस्वती। तो इसका सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? तीसरा वाला विकल्प सही है। अगला है भारतीय बीमा विनिमा विनियामक और विकास प्राधिकरण का मुख्य कार्यालय किस शहर में स्थित है? ये हैदराबाद में। मनरेगा का पूर्ण रूप क्या है? मनरेगा का पूरा नाम है महात्मा गांधी ग्रामीण रोजगार सृजन अधिनियम। माल्थस के अनुसार किसी देश की जनसंख्या में वृद्धि होती है, इसके कारण होता है ज्यामितीय रूप से। भारत की आर्थिक नीतियों में पंचवर्षीय योजना की अवधारणा कहाँ से ली गई थी? रूस से। क्वेश्चन नंबर अठासी में है, आर्थिक विकास हेतु बहुआयामी जबकि आर्थिक वृद्धि एकल आयामी है। सही है। आर्थिक वृद्धि को मापा जा सकता है लेकिन आर्थिक विकास को ठीक से मापा नहीं जा सकता। सही है, तो पहला ऑप्शन सही है। डेयरी उद्योग किस आर्थिक गतिविधि क्षेत्र में आता है? प्राथमिक क्षेत्र में आता है। नए जारी किए गए 200 के नोट में किसका रूपांकन है? रूपांकन है। तो यहाँ पे इसका सही उत्तर होगा सांची स्तूप का। जमैका की राजधानी है किंगस्टन। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान कहाँ अवस्थित है? यह नागपुर में। रामसर सम्मेलन किससे संबंधित है? आर्द्रभूमि संरक्षण से। भारत की प्रथम डॉल्फिन वेधशाला कहाँ स्थित है? बिहार में। निम्नलिखित ईंधनों में से कौन सा न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण उत्पन्न करता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हाइड्रोजन। फिर से मिलाने के लिए है और इसके आधार पर उत्तर देना है। गुलाबी नगर किसको कहते हैं? जयपुर को कहते हैं। महाकाल का नगर उज्जैन, आनंद का नगर किसको कहते हैं? कोलकाता। और झीलों का नगर उदयपुर। तो दूसरा ऑप्शन सही है।
रूपांतरित चट्टानों की उत्पत्ति डैश चट्टानों से होती है। हो जाएगा आग्नेय एवं तलछटी दोनों से। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर्वतों में से कौन सा इटली में अवस्थित है? हो जाएगा एपीनाइन। दांडी यात्रा कब की गई? 1930 ईस्वी में। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ।